बड़े बुजुरुक को कहते है कि दीप सब मंगल का कारक होता है और ये सिर्फ हमारे बड़े बुजुरुक काई नहीं कहना है ये सुरेष्ठ विज्ञान संस्थानों के बड़े वड़े केमिकल इंजिनियर्स इसका भी कहने इसका कारण क्या है कि दीप जलाने के पीछे कुछ scientific region होता है वह देखो कि क्या होता है कि जैसे दीप सर्सों के तेल में magnesium होता है अब यह magnesium क्या करता है कि हवा में जो भी SO2 और CO2 जैसी जैरी लिगे से होती है विसे लिगे से होती है उनके साथ में क्रियागर यह क्या बना लेता है जैसे MgSO4 और MgCO3 तो क्या बना लेगा sulphate और carbonate बना देगा उनके अब यह देखो कि जो विसेले तत्व थे वह क्या हो गए थोड़े भारे हो गए अब भारी होने की वज़े से यह का आ जाते है जमीन पर आ जाते हैं उसकी वज़े से हवा कैसी हो जाती है हलकी हो जाती है तो देखो कि प्रदुशन को समाप्त करने में दिये का बहुत बड़ा रोल होता है और देखो इसमें प्रचलन को प्रचलन कुछ सालों में बहुत बढ़ रहा है लोग दिये कम करके और ओर मौंबती ज्यादा जलाते हैं दियों की संक्या देखो गटते कब कितनी आ गई है कम से कम 21 तक आ चुकी है कि आज कल क्या करते हैं 21 दिये सबुन के और बागी सारी केंडल्स जलाते हैं अब देखो यह जो मौमबती आप जलाते हो उसमें कितने ज्यादा हानिकारक केमिकल्स होते हैं तो देखो मौमबती की पेराफीन जो होती है यह पेराफीन इसमें होते हैं टॉक्सिक केमिकल्स जाइलीन फिनॉल और एसिटोन यह क्या अगर इसे होने वाले विमारियों में प्रमुक है सिर्दर्ड या फिर सास की समस्याएं लंग्स और ब्रेन का कैंसर और जैसे इसकी बाती में मौजूद होत तो समस्दार बनौ और सही चुनुल